देखिए, राजद के नेताओं के द्वारा लगातार जिस तरीके से हिंदू के देवी देवताओं को लेकर टिप्पणी किया जा रहा है, अब इसको लेकर लगातार बिहार का सियासत तेज हो चुका है। आपको बता दें कि लगातार जिस तरीके से कहीं ना कहीं विपक्ष का कहना है कि लालू प्रसाद के इशारे पर ये जो नेता है वो इस तरह के बयानबाजी कर रहे हैं। इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे सहयोगी प्रशांत हैं, चलिए बात करते हैं। क्या लगता है प्रशांत की जिस तरीके से लगातार जो राजद के नेताओं के द्वारा ये टिप्पणी की जा रही है राम मंदिर को लेकर, हिंदू के देवी देवताओं को लेकर, क्या लगता है कि सही में लालू प्रसाद यादव के इशारे पे जो टिप्पणी कर रहे हैं?
देखिए, इस मुद्दे पे थोड़ा सा गहराई से समझना होगा इस चीज़ को, क्योंकि जिस प्रकार से राजद पार्टी को जहाँ तक मैं जानता हूँ, लोग भी जो हमारे दर्शक हैं वो भी जानते होंगे कि उनके अंदर अगर कोई नेता ऐसा होता है जो पार्टी विरोधी गतिविधियाँ करने लगता है, उस पर बहुत तेज़ी से जो है कार्रवाई होती है। राबड़ी देवी के मुँह बोले भाई हैं सुनील सिंह। नीतीश कुमार के साथ विधानसभा के अंदर उनकी बदतमीजी हुई थी, ये खबरें निकल कर आई थी, हालांकि उसका कोई फुटेज वगैरह नहीं निकला था। तब ये खबरें चलने लगी थी कि तेजस्वी यादव ने बुलाकर अपने आवास पर उनका क्लास लगा दिया। यानी कि ये बात तय है कि लालू परिवार का कितना भी करीबी क्यों ना हो, अगर पार्टी विरोधी गतिविधि करता है या फिर कुछ ऐसा करता है जिससे सरकार गिरने के चांसेस हो, तो उसमें राजद बहुत तेज़ी से कार्रवाई करती है। लेकिन अभी जैसे आप देख लेंगे, एस चंद्रशेखर हो गए, फतेह बहादुर हो गए, खुद तेज प्रताप यादव कह चुके हैं कि हम राम मंदिर नहीं, हम वृंदावन जाते हैं। तेजस्वी यादव जो है राम के आ, कह सकते हैं क्षमता पर सवाल उठाते नजर आ रहे हैं कि राम चाहते तो मंदिर बनवा लेते।
तो ऐसा होता तो पूरे परिवार के साथ जिस तरीके से वो गए थे तिरुपति बालाजी, फिर क्यों गए थे? वो कर, वो एक तरफ कह रहे हैं कि मंदिर का मतलब होता है गुलामी का रास्ता, तो फिर वो अपने पूरे परिवार के साथ, तो अपनी बात होती है तो आस्था की इन लोग को सोचता है, और दूसरी की बात रहे तो इन लोग को राजनीतिक फायदा दिखता है।
तो देखिए, यही चीज़ मैं कह रहा हूँ, समझने वाली बात है कि देखिए जिस प्रकार से बयानबाजियाँ हो रही है, इससे एक चीज़ आपको साफ साफ तो समझ में आएगा कि हिंदू भावना जो है कहीं ना कहीं इससे ठेस पहुंचता है उसको। तो जब हिंदू भावना ठेस पहुंचता है और बिहार के अंदर अगर बात करें तो बेरासी प्रतिशत हिंदू है, यानी कि एक बड़ा संख्या है जिसको आप हेट कर रहे हैं, बड़ा संख्या आप हेट कर रहे हैं उसको, तो ठेस तो पहुंच रही है। और उसके बावजूद पार्टी के तरफ से कोई भी प्रशासनिक या अनुशासनिक कार्रवाई जो है वो नहीं होता नजर आ रहा है, पहला चीज़। दूसरा चीज़, जो सवाल आपका था कि वो कहते हैं कि मंदिर की ज़रूरत नहीं है और ख़ुद मंदिर जाते हैं, तो ये चीज़ भी समझने वाली बात है ना कि जब मंदिर की ज़रूरत नहीं है तो आप बौद्ध मंदिर में भी नज़र आ जाते हैं, बालाजी जाते हैं, आप छतरपुर जाते हैं, जगह जगह के मंदिरों में आप नज़र आते हैं। तो इस चीज़ को थोड़ा समझना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं ये पार्टी का एक आइडियोलॉजी बना हुआ है कि देखो यादव वोट बैंक तो है वो राजद से खिसकने से रहा, और हमको अब यहाँ पर जितना है तो जितना है तो हमको तकरीबन चालीस प्रतिशत के आसपास पहुँचना होगा। तो चालीस प्रतिशत के आसपास अगर पहुंचना है तो यादव वोट बैंक आपको पता है चौदह प्रतिशत है बिहार के अंदर और सत्रह प्रतिशत मुस्लिम है। तो चौदह और सत्रह को अगर जोड़ते हैं तो तकरीबन जो है आंकड़ा है तीस प्रतिशत को पार करता है। लेकिन एक चीज़ ये भी याद रखना पड़ेगा कि ना तो पूरा मुस्लिम राजद के पास है और ना ही पूरा यादव के पास है, यानी कि हम ये फिर भी कह सकते हैं कि तकरीबन चौबीस से पच्चीस प्रतिशत जो वोट है वो राजद के पास सुरक्षित हो जाता है अगर यादव और मुस्लिम खुश होते हैं। और उसके बाद फिर अलग अलग पार्टियों के चेहरों को आगे किया जाता है। नीतीश कुमार को साथ में रखा गया है ताकि कुर्मी वोट बैंक बना रहे। रह रह कर अब आपको एक चीज़ नज़र आने लगेगा कि जो पहले कहते थे भूरा बाल साफ करो, अब उनके पार्टियों में जो है नेता आगे किया जा रहा है, राजपूत का नेता, ब्राह्मण का नेता, इस तरह से आगे किया जा रहा है। और अलग अलग नेताओं का अलग अलग जो है रैली भी होता है अलग अलग प्रोग्राम्स भी होता है। तो कहीं ना कहीं ये पूरा खेल है कि हम लोग दो कैटेगरी को अगर जोड़ लेते हैं यादव और मुस्लिम को तो 25 प्रतिशत के आसपास पहुंचेंगे, और उसके बाद एक एक दो दो तीन तीन परसेंट करके भी अगर सभी जाति से खींच के ले आते हैं तो हम लोग 40 प्रतिशत आसानी से कवर कर लेंगे और उसके बाद बिहार में सरकार सुरक्षित है।
एक और सवाल आपसे ये है कि जैसे कि 2024 लोकसभा चुनाव चुनाव आने वाला है, तो अब इस जो राजनीति बिहार का है काफ़ी गर्म हो चुका है, क्या इसका कुछ असर पड़ेगा इस पर?
देखिए, इसका असर समझना होगा इस चीज़ को। अगर असर पड़ेगा नहीं तो बयानबाजी हो क्यों रही है, और जब असर पड़ेगा नहीं तो बयान का जवाब आ क्यों रहा है?
लगातार विपक्ष एकदम हमलावर रहता है पक्ष पे, दोनों एक दूसरे पे हमलावर रहे हैं, कुछ आया नहीं प्रतिक्रिया के एकदम रिएक्शन देने के लिए तैयार।
हाँ, थोड़ा सा पीछे चलते हैं। पिछला जो यूपी विधानसभा चुनाव हुआ था, वहाँ पर चुनाव के ऐन पहले, थोड़ा सा पहले ही इनका एक बयान आता है योगी आदित्यनाथ का कि इस बार का जो चुनाव है वो सपा बीजेपी ये सब के बीच में नहीं है, इस बार का चुनाव 80 वर्सेस 20 है। यानी कि सीधे तौर पर वहाँ पर योगी आदित्यनाथ गोलबंदी की बात करते हैं कि पूरा हिंदू गोलबंद हो जाओ तो बीजेपी सुरक्षित है। और वही चीज़ यहाँ पर भी समझना होगा कि यहाँ पर हिंदू की संख्या बहुत ज़्यादा है। आपको पता है मैं फील्ड में रहता हूँ, पब्लिक ओपिनियंस करता हूँ, यादव लोग से भी मैं मिलता हूँ, बहुत सारे यादव लोग भी मंदिर के ऊपर जो बयानबाजी हो रही है उसको लेकर और जिस प्रकार से बार बार सनातन के ऊपर टिप्पणी हो रही है, कुछ यादव लोग भी जो हैं वो इससे खफा हो रहे हैं। तो एक चीज़ समझ में आना चाहिए, इंडिया गठबंधन के सभी नेता को ये चीज़ दिमाग में लाना पड़ेगा कि ठीक है आप चौदह प्रतिशत की बात कर रहे हैं, चौदह प्रतिशत की बात कर रहे हैं, और लेकिन जोड़िए यहाँ पर कि हिंदू और मुस्लिम का जब बात होगा तो पूरा भारत उसमें समेटा के आता है, और जब पूरा भारत समेटा के आता है तो बिहार के समीकरण पर तो आप कब्जा पा लेंगे, लेकिन बाकी क्षेत्रों का क्या? वहाँ पर अगर हिंदू गोलबंद हो गए तो फिर आप क्या करेंगे? बिहार से तो आपका जो सीट है अलग अलग पार्टी का है कितना, पंद्रह सोलह सीट।
बीजेपी का वही कहना होता है कि जो राजद है वो कहीं ना कहीं मुस्लिम तुष्टिकरण करती है।
तो यही चीज़ है, वो समझना पड़ेगा, ये चीज़ आपको भी मानना पड़ेगा कि एम वाई के ऊपर काम करती है। मैंने साफ साफ कहा कि तकरीबन 25 प्रतिशत तक का, 24 से 25 प्रतिशत तक का वोट सुरक्षित होता है मुस्लिम और यादव वोट बैंक बनाने से। तो यही सब चीज़ें हैं। अब उसमें भी देखिए कि अगर देखा जाए कि परिणाम क्या होगा इसका, तो मुझे लगता है कि इसमें बीजेपी बढ़त ले सकती है। बीजेपी बढ़त इसलिए ले सकती है कि मुस्लिम को चलो एक साथ रख लिया, और मुस्लिम वैसे भी बीजेपी को बहुत ज़्यादा वोट नहीं करती, मुस्लिम कम्युनिटी कम्युनिटी जो है वो ज़्यादा वोट नहीं करती, लेकिन हिंदू कम्युनिटी जो है वो वोट करती है बीजेपी के, और बहुत सारे हिंदू कम्युनिटी के लोग भी जो हैं वो बटते हैं और बट के बीजेपी के खिलाफ जाते हैं। लेकिन जब मंदिर का मामला होता है, कल भी मैंने एक पब्लिक ओपिनियन किया था, उसमें एक भाई था जो लगातार पहले नरेंद्र मोदी के खिलाफ में बोल रहा था, लेकिन जैसे ही मंदिर पर सवाल आया तो कैमरा के सामने आता है और बोलता है कि मोदी को कहोगे तो चलेगा, मंदिर पे कहोगे तो नहीं चलेगा। यानी कि वहाँ पर पलटी मार जाता है, भक्ति जाग रहा है।
राम भक्त जग गया होगा।
तो ये चीज़ जैसे जैसे नज़दीक आता जा रहा है, बाईस तारीख का जो ऊपर से इस चीज़ को भुनाने
वही कहीं ना कहीं जो बीजेपी बीजेपी क्रेडिट भी ले रही है कि जिस तरीके से राम मंदिर बनाने का जो क्रेडिट ले रही है पूरा भाजपा ले रही है, तो वही भी।
भुनाने का बीजेपी पूरा प्रयास भी कर रही है। जैसे कि राम मंदिर और कई आयोजन ऐसे हुए हैं, जैसे मंदिर बनाने की बात हो तो कई आयोजन हुए हैं, तीन सौ सत्तर वगैरह सब कुछ। लेकिन बीजेपी का देखिए एक माइंडसेट जो है वो किस प्रकार से तैयारी कर रही है राम मंदिर के नाम पर। राम मंदिर बन रहा था, पूरे खबर में हर कोई जान रहा है और हर कोई पहले से जान रहा है कि राम मंदिर बन रहा है और श्रद्धा है तो हमको जाना है राम मंदिर के उद्घाटन में, ये सबको पता था। लेकिन उसके बावजूद बीच में एक कैंपेन शुरू हो जाता है, हर द्वार अक्षत।
एक और बात मेरे को समझ में नहीं आती है कि जिस तरीके से आमंत्रण पत्र दिया जा रहा है लोगों को, क्या आमंत्रण है कि आप आइए, क्या आप बुलाएंगे तभी लोग जाएंगे, ये विपक्ष का कहना है, ये हमारा कहना नहीं है कि क्या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को।
ये विपक्ष का कहना है, लेकिन इसमें बीजेपी का खेल समझिए। बीजेपी क्या देख रही है, सिंपल सी बात है, आप यहाँ बैठी हैं अभी, नॉर्मल सी बात है कि आम आदमी की तरह सोचिए, आप यहाँ पर बैठी हैं और नरेंद्र मोदी कोई प्रोग्राम कर रहे हैं, वहाँ पर आप अभी सोचेंगे कि जाएं, फिर सोचेंगे भाई वहाँ जाएंगे तो हमको देखेगा नहीं देखेगा, क्या होगा नहीं होगा। लेकिन वही अगर नरेंद्र मोदी कार्ड भेज दें आपको, तब क्या करेंगे आप? तब तो एकदम जाना है भाई, प्रधानमंत्री बुला रहे हैं, चाहे पक्ष में रहिए विपक्ष में रहिए, लेकिन जब प्रधानमंत्री का बुलावा आता है तो जाते हैं लोग।
लेकिन हमारे सीएम साहब का कहना है कि हमें क्यों दिया जाएगा आमंत्रण, हम खुद मन होगा तो जाएंगे।
देखिए बोल तो रहे हैं, बोल तो रहे हैं कि ये 24 की तैयारी 25 की तैयारी चल रही है, जो यूपी में 20 वर्ष
वो होते कौन है देने वाले आमंत्रण? आखिर कहीं ना कहीं राम मंदिर बनने से जो जदयू राजद है उन्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार इस पर बयानबाजी हो रहा है
देखिए ये चीज़ समझिए, अगर प्रॉब्लम होगी तो मंदिर में नहीं नजर आएंगे तेजस्वी। जदयू और राजद बस केवल ये आइडियोलॉजी सेट करना चाह रहे हैं पब्लिक के मन में कि हम मुसलमान के बारे में सोचते हैं, बस यही है और कुछ भी नहीं है।
अपना वोट बैंक।
वोट बैंक सुरक्षित करने का प्रयास कर रहे हैं।
तो आपने सुना कि तमाम मुद्दों को लेकर हमारे सहयोगी प्रशांत ने क्या कुछ कहा, बड़े विस्तार तरीके से उन्होंने समझाया कि किस तरीके से जो बिहार का सियासत है वो काफ़ी अब आने वाले समय में भी भूचाल आ सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं राम मंदिर एक बड़ा कारण हो सकता है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें the HD News. धन्यवाद।